हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Pi Network कौन कौन से Exchanges पे लिस्ट हो सकता है, कौन सा ऐसा एक्सचेंज हो सकता है जिस पर सबसे पहले Pi Network लिस्ट हो, क्योंकि बहुत सारे ऐसे एक्सचेंज है जिस पर Pi Network को देखा गया, अभी उसकी ट्रेडिंग स्टार्ट नहीं हुई है, अभी उसे बाई और सेल नहीं किया जा सकता है, लेकिन उस पर Pi Network शो हो रहा है, उसकी लिस्टिंग स्टार्ट हो रही है। किसी बड़े एक्सचेंज पर लिस्ट होती है तो Pi Network की प्राइस अच्छी खासी भी देखने को मिल सकती है। Pi Network की प्राइस इस पर भी बहुत ज्यादा डिपेंड करती है। तो आज की वीडियो में हम लोग जानेंगे कौन कौन से एक्सचेंज है जिस पर Pi Network लिस्ट हो सकती है और Pi Network को कौन कौन से एक्सचेंज पर अभी देखा गया है। सबसे पहले हम आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करते हैं, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि क्रिप्टो से जुड़े सारे अपडेट आपको मिलते रहे। और Pi Network को अभी तक आपने डाउनलोड नहीं किया तो उसे डाउनलोड जरूर कीजिएगा। अगर आपको Pi Network में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कमेंट कर सकते हैं, और मोबाइल वेरिफिकेशन वॉलेट कैसे क्रिएट करना है, इन सबसे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो सारे वीडियोस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां से आप जाकर उसे चेक कर सकते हैं। तो चलिए वापस आते हैं टॉपिक पर और बात करते हैं Pi Network कौन कौन से एक्सचेंज पे लिस्ट हो सकता है। यहाँ पर तीन चार Exchanges है, बारी बारी से सभी को हम लोग देखते हैं। पहला है बाइनेंस। बाइनेंस पे Pi Network को देखा गया और जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, खुद भी आप लोग आकर सर्च कर सकते हैं। Pi Network को जब आप गूगल पे सर्च करेंगे Pi Network बाइनेंस तो आपके पास वेबसाइट आएगा, उसे ऑफिशियल वेबसाइट आएगा बाइनेंस का, वहां से आप लोग ओपन करके Pi Network को देख सकते हैं। यहाँ पर Pi Network का लोगो और पाई लिखा हुआ है, इसके अलावा इसका कोई भी डाटा यहाँ पर शो नहीं हो रहा है। इसका मतलब यह है कि Pi Network अभी कंप्लीटली रूप से लिस्ट नहीं हुआ क्योंकि अभी इसकी केवाईसी आनी बाकी है। लेकिन Pi Network को अगर इस तरीके से बाइनेंस पे देखा जा रहा है तो इसका मतलब बाइनेंस पे ये लिस्ट जरूर होगा। अगर Pi Network बाइनेंस पे लिस्ट होता है तो इसका मतलब प्राइस हमें अच्छी खासी देखने को मिलेगी, क्योंकि बाइनेंस दुनिया का सबसे बड़ा क्रिप्टो करेंसी का एक्सचेंज है। दूसरा एक्सचेंज है कॉइन मार्केट कैप। यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हैं कॉइन मार्केट कैप पर भी Pi Network को देखा गया है और कॉइन मार्केट कैप पर भी ये लिस्ट हो सकता है। और इस, इसके अलावा कोई भी डाटा किसी भी एक्सचेंज पे शो नहीं हो रहा है, सिर्फ पाई लिखा हुआ आ रहा है और उसका लोगो है। इसका मतलब ये है कि तैयारी चल रही है लिस्टिंग की, यानी तीन चार ऐसे Exchanges हैं, हो सकता है डायरेक्ट तीन या चार Exchanges पे Pi Network लिस्ट हो, तो कॉइन मार्केट कैप पर भी ये लिस्ट हो सकता है। अब देखते हैं नेक्स्ट कौन सा एक्सचेंज है। अब देखिए कॉइन रैंकिंग। कॉइन रैंकिंग पे भी Pi Network को आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी इसका लोगो और Pi Network लिखा हुआ है, लेकिन इसके अलावा कोई भी डाटा यहाँ पर भी शो नहीं हो रहा है। लेकिन इसका मतलब यह है कि इस पर भी लिस्टिंग की तैयारी चल रही है। केवाईसी के बाद सारे Exchanges पे, जितने भी Exchanges आप देख रहे हैं, इन पर हो सकता है Pi Network सबसे पहले लिस्ट हो, यानी कॉइन रैंकिंग पे भी Pi Network लिस्ट हो सकता है। एक और एक्सचेंज है, उसे भी देखते हैं, इसका नाम है कॉइन डेटा फ्लो। इस पर भी Pi Network को देखा गया और यहाँ पर आप Pi Network की प्राइस देख रहे हैं, ये असल में Pi Network की प्राइस अभी नहीं है क्योंकि ये कुछ मिसमैच हुआ है, जो भी है ये कुछ ऑफिशियल कोई डाटा नहीं है, लेकिन कॉइन डेटा फ्लो पर भी Pi Network को देखा गया है, यानी इस एक्सचेंज पर भी Pi Network लिस्ट हो सकता है। अगर किसी भी वेबसाइट या कहीं पर भी अगर आपको Pi Network की प्राइस शो हो रही है तो इसका मतलब वो एक प्रेडिक्शन है, उतना जा सकता है, लेकिन असल में इसकी प्राइस उतनी अभी है नहीं, जैसा कि आप कॉइन डेटा फ्लो पे देख रहे हैं।
इसका मतलब कि तीन चार ऐसे Exchanges हैं जिन पर Pi Network सबसे पहले लिस्ट हो सकता है। यानी अगर बाइनेंस पे सबसे पहले लिस्ट होता है तो ये बहुत बड़ी बात होगी, क्योंकि बाइनेंस दुनिया का सबसे बड़ा एक्सचेंज है। अगर उस पर लिस्ट होता है तो प्राइस डेफिनेटली है, अच्छी खासी जरूर देखने को मिलेगी। आप लोग प्राइस को लेकर बहुत सारे लोग परेशान हैं। देखिए प्राइस हमें बहुत अच्छी देखने को मिलेगी क्योंकि Pi Network की कम्युनिटी इतनी बड़ी है और Pi Network की कोर टीम बहुत अच्छे से वर्क कर रही है और बहुत सारे ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से Pi Network की प्राइस हमें बहुत हाई देखने को मिल सकती है। इसके Exchanges को आप लोग देख लीजिए, बाइनेंस है, बहुत बड़ा बड़ा, मतलब बाइनेंस हो गया, कॉइन मार्केट का ऐप हो गया, तो ये सारे बड़े बड़े Exchanges हैं। जबकि सबसे बड़ी बात है बाइनेंस, अगर इस पे सबसे पहले लिस्ट हुआ तो बहुत अच्छी बात होगी हमारे लिए, हम लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर होगी। देखते हैं कौन से Exchanges पे सबसे पहले लिस्ट होता है। वैसे तो जिस हिसाब से Pi Network को देखा जा रहा है, इन्हीं सब Exchanges पे सबसे पहले लिस्ट होने वाली है। और बात करें केवाईसी की, तो दोस्तों केवाईसी बहुत जल्द आने वाली है, थोड़ा सा हमें वेट करना होगा। Pi Network की तरफ से एक ट्वीट आया था Pi Network कम्युनिटी की तरफ से, वो ऑफिशियली ट्वीट नहीं था, लेकिन ऐसा कहा जा रहा था उनकी कम्युनिटी की तरफ से कि Pi Network की केवाईसी फरवरी लास्ट तक आ सकती है। तो देखते हैं कब तक केवाईसी आती है। वैसे केवाईसी बहुत जल्द आने वाली है, आप लोग रेगुलर माइनिंग करते रहें और कोई भी प्रॉब्लम आए तो कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको मिलते रहे। तो चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।